भाषार्थ, मुझसे बढ़कर कोई स्त्री भाग्यशालिनी नहीं है तथा मुझसे अधिक कोई स्त्री अतिशय सुखी एवं सुपुत्रा नहीं है। मुझसे बढ़कर दूसरी स्त्री पति के पास जाने वाली नहीं है तथा रति के समय मुझसे अधिक दूसरी जांघों को उठाने वाली कोई नहीं है। इंद्र सर्वश्रेष्ठ हैं। भाषार्थ, हे इंद्राणी माता, हे सुख पूर्वक सब लाभ कराने वाली माता, जिस प्रकार तू कहती है वैसा ही निश्चित हो। हे माते, मेरे पिता के लिए तुम्हारा अंग, जंघा एवं मस्तक प्रेमालाप को कोकिलादि पक्षी की भांति सुखदायक हो। इंद्र सर्वश्रेष्ठ हैं। भाषार्थ, हे सुंदर बाहुं वाली, हे श्रेष्ठ अंगुलियों वाली, हे सुकेशी, हे विशाल जांघों वाली, हे शूर पत्नी इंद्राणी, तू हमारे वृषाकपि पर क्यों कुपित हो रही हो? इंद्र संपूर्ण विश्व में श्रेष्ठ हैं। भाषार्थ, यह घातक वृषाकपि मुझे पति पुत्र रहित की भांति ही मानता है और इंद्र पत्नी मैं पुत्रवती एवं मरुतों की मदद से युक्त हूँ। मेरा पति इंद्र सबसे श्रेष्ठ है। भाषार्थ, सत्य की विधात्री, सत्य प्रतिपादक एवं पुत्रवती इंद्र की पत्नी मैं यज्ञ में वा युद्ध में पहले जाती हूँ, इसलिए ही मेरी सब जगह स्तुति होती है। इंद्र सर्वश्रेष्ठ हैं। भाषार्थ, विख्यात स्त्रियों में इंद्राणी को मैं सबसे अधिक भाग्यशाली करके सुनता हूँ तथा अन्य पुरुषों की भांति इंद्राणी का पति वृद्धावस्था में मरता नहीं। इंद्र सबसे श्रेष्ठ हैं। भाषार्थ, हे इंद्राणी, मैं मेरा मित्र वृषाकपि के बिना आनंद प्रसन्न नहीं रहता। सलिल युक्त बहुत प्रिय यह वृषाकपि का हवि देवों में मेरे पास ही आता है। इंद्र ही सबसे श्रेष्ठ हैं। भाषार्थ, वृषाकपि की माता, हे धनवती, श्रेष्ठ पुत्र वाली, सुखदायिनी इंद्राणी, तेरा यह इंद्र वृषों को जल्द ही खा जाए। तेरे प्रिय एवं सुख देने वाले हवि का यह भक्षण करे। इंद्र सबसे श्रेष्ठ है। भाषार्थ, मेरे लिए इंद्राणी द्वारा प्रेरित याज्ञिक लोग पंद्रह बीस बैल पकाते हैं और मैं उन्हें खाकर परिपुष्ट होता हूँ। मेरी दोनों कुक्षियों को याज्ञिक सोम से भरते हैं। इंद्र सबसे उत्तम हैं। भाषार्थ, तीक्ष्ण सींगों वाला सांड जिस प्रकार गौओं के मध्य गर्जना करता हुआ रमता है, वैसे ही तुम भी मेरे साथ रमण करो। हे इंद्र, मेरे हृदय के लिए मंथन सुखदायक हो। तेरे लिए भक्ति करने वाली इंद्राणी जो सोमरस निचोड़ती है, वह भी आनंद कर हो। इंद्र सर्वश्रेष्ठ है। भाषार्थ, हे इंद्र, जिस पुरुष का जननांग दोनों जांघों के बीच लंबायमान है, वह पुरुष मैथुन करने में समर्थ नहीं होता। जिसके बैठने पर लोम युक्त जननेंद्रिय विशेष रूप से फैलता है, वह ही मैथुन कर सकता है। इंद्र ही सबसे उत्तम है। भाषार्थ, इंद्र कहता है, जिसके सोने पर लोम युक्त जननेंद्रिय फैलता है, वह मैथुन करने में असमर्थ होता है। जिसका लिंग दोनों जांघों के बीच लंबायमान है, वही मैथुन करने में समर्थ होता है। इंद्र सर्वश्रेष्ठ है। भाषार्थ, हे इंद्र, यह वृषाकपि अलभ्य प्राप्त करे, अनंतर शस्त्र, पाक साधन, नवीन चरु भात तथा काष्ठों से परिपूर्ण शकट प्राप्त करे। इंद्र सबसे श्रेष्ठ है। भाषार्थ, मैं इंद्र यजमानों को देखता हुआ, शत्रुओं को दूर करता हुआ तथा आर्यों का अन्वेषण करता हुआ यज्ञ में आता हूँ। पक्व दृढ़ मन से सोम को निचोड़ने वाले का सोम मैं ग्रहण करता हूँ और मेधावी यजमान की श्रेष्ठ रीति से रक्षा करता हूँ। इंद्र सर्वश्रेष्ठ है। भाषार्थ, जल शून्य मरुदेश एवं काटने योग्य वन में कितने योजनों का अंतर है। इसलिए हे वृषाकपि, तू पास ही विद्यमान हमारे घर में आश्रय को प्राप्त कर तथा यज्ञ गृह में रह। इंद्र ही सबसे श्रेष्ठ है। भाषार्थ, हे वृषाकपि, तू फिर वापस आ, तेरे लिए हम इंद्र एवं सुखप्रद हितकर कार्य करते हैं। जो यह तू निद्रा स्वप्न नाशक सूर्य की भांति सुगम मार्ग से हमारे घर में फिर आओगे। इंद्र सर्वश्रेष्ठ है। भाषार्थ, हे ऐश्वर्यवान वृषाकपि, जो तू ऊपर को घूमकर मेरे घर में आओ, बहुत मृदु पदार्थ खाने वाला तू अब तक कहाँ था? लोगों को आनंद देने वाला तू किस देश को गया था? इंद्र ही सबसे श्रेष्ठ है। भाषार्थ, मन की पुत्री परशुनाम की है, जिसने बीस पुत्रों को एक साथ ही उत्पन्न किया, उसका तो सदैव कल्याण ही हुआ। जिसका उदर मोटा हुआ था, इंद्र सबसे श्रेष्ठ है। सप्ताशीतितम सुक्तम। भाषार्थ, मैं राक्षस शानक बलशाली यजमानों के मित्र एवं महान अग्नि को घी से प्रदीप्त करता हूँ तथा अत्यंत सुख प्राप्त करता हूँ। यह अग्नि अपनी ज्वालाओं को तीक्ष्ण करके यज्ञ कार्य परायण पुरुषों द्वारा प्रज्वलित होता है। वह अग्नि हमें दिन रात राक्षसों से रक्षा करे। भाषार्थ, हे यज्ञवान अग्नि, तू अत्यंत तेजस्वी एवं लोहे की दाढ़ों वाला, तीक्ष्ण दाढ़ों वाला होकर अपनी ज्वाला से राक्षसों को जला। तू मारक राक्षसों को ज्वाला से मार, मांस भक्षक राक्षसों को काट कर अपने मुख में रखो। भाषार्थ, हे दोनों तरफ से दाढ़ाओं से युक्त अग्नि, तू राक्षसों के हिंसक हो। तू दोनों दाढ़ों को अति तीक्ष्ण करके राक्षसों को नष्ट करने में उनका उपयोग कर और पास एवं दूर के देशों के लोगों की रक्षा कर। हे राजन, प्रदीप्त अग्नि अंतरिक्ष में स्थित राक्षसों के पास जा और राक्षसों को दाढ़ों से पीस डालो। भाषार्थ, हे अग्नि, तू हमारे बल बढ़ाने वाले यज्ञों से तथा हमारी स्तुति से संतुष्ट होकर अपने बाणों को नवाते हुए और उनके अग्रभागों को वज्र से युक्त करते हुए उनसे राक्षसों के हृदयों को छेद। पश्चात तेरे साथ युद्ध करने के लिए आए उनके संबंधियों की भुजाओं को तोड़ दे। भाषार्थ, हे बुद्धिमान अग्नि, तू राक्षसों की त्वचा छिन्न भिन्न कर, इन्हें तेरा हिंसक वज्र तेज से मारे, उनके अंगों को तोड़, छिन्न राक्षसों के अवयवों को मांसाहारी वृक आदि पशु भक्षण करें। भाषार्थ, हे बुद्धिमान अग्नि, तू जहां भी किसी राक्षस को पृथ्वी पर खड़ा या अंतरिक्ष में घूमता वा अंतरिक्ष में आकाश मार्गों से जाता हुआ देखे, उसको शर संधान करने वाला तू अपने तीक्ष्ण बाण से मार। भाषार्थ, हे ज्ञानवान अग्नि, और तू आक्रमण करता राक्षस के हाथ से मुझ यज्ञकर्ता को अपने रिष्ट नामक शस्त्रों से बचाओ। पहले तू प्रज्वलित होकर कच्चे मांस को खाने वाले राक्षसों का संहार कर, शब्द करने वाली वेग से उड़ने वाली पक्षियां उसको खाएं। भाषार्थ, हे तरुणतम अग्नि, जो राक्षस और अन्य पिशाच आदि यज्ञ में बाधा उत्पन्न करता है वह कौन है, यह मुझे कह। उस पापी को अपने तेज से नष्ट कर। इसको मानवों पर कृपामयी दृष्टि डालने वाला तू तेज से अपने वश में कर। भाषार्थ, हे अग्नि, तू तीक्ष्ण तेज से हमारे यज्ञ की रक्षा कर। श्रेष्ठ ज्ञान वाले इस सर्वोत्कृष्ट यज्ञ को धन संपन्न कर। हे मानवों के दर्शन अग्नि, तू राक्षसों का हंता बहुत प्रदीप्त है, तुझे राक्षस न मारें। भाषाग्र, हे अग्नि, तू सभी मानवों को देखने वाला, मानवों में राक्षस को भी देख तथा उस राक्षस की तीन मस्तकों को काट, उसकी पीठ पर के सहायकारियों को भी अपने तेज से मार। इस प्रकार तीन प्रकार से राक्षस के मूल को काट डाल। भाषार्थ, हे बुद्धिमान अग्नि, तेरे ज्वालाओं के बंधन राक्षस तीन बार आए। जो राक्षस सत्य को असत्य वचन से नष्ट करता है, उसको अपने तेज से भस्म कर डाल। इसको स्तुति करने वाले मेरे सामने नष्ट कर। भाषार्थ, हे अग्नि, गर्जना करने वाले राक्षस पर अपना वह तेज फेंक जिससे खुर की भांति नखों से ऋषियों को पीड़ा देने वाले राक्षस को देखता है। सत्य को असत्य से नष्ट करने वाले अज्ञानी राक्षस को अपने दिव्य तेज से अथर्वा ऋषि की भांति भस्म कर डाल। भाषार्थ, हे अग्नि, जब आज स्त्री पुरुष आपस में झगड़ा कर रहे हैं, तब स्तोता लोग आपस में कटु वचनों का प्रयोग करते हैं। तब मन में क्रोध उत्पन्न होने पर मन से जो बाण फेंका जाता है, उससे राक्षसों के हृदय में मार। भाषार्थ, हे अग्नि, तू राक्षसों को तेज से भस्म कर, राक्षस का तेरी उष्णता से नाश कर, मारने वाले।